आज के वीडियो में हम जानेंगे कि एक किलोवाट सोलर सिस्टम से हमें रोज़ाना कितनी बिजली मिलेगी, बिना बिजली कनेक्शन के क्या हम अपने घर के अप्लायंस को चला सकते हैं और वन किलोवाट सोलर सिस्टम से क्या क्या अप्लायंसेस चलाए जा सकते हैं। इसके साथ ही हम ये भी जानेंगे कि हमारे घर के अप्लायंसेस के लिए कितने यूनिट की ज़रूरत होती है और कितने किलोवाट का सोलर सिस्टम हमें खरीदना चाहिए। तो इन सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में मिलने वाला है। तो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक देखें और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे हमेशा की तरह छोटी सी अपील कि अगर इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। कॉमन सवाल सबके दिमाग में होता है कि जितना ज़्यादा सोलर पैनल होगा उतना ज़्यादा अप्लायंस हम चला सकते हैं। ये बात सही भी है और गलत भी है, क्योंकि दोस्तों हमारे घर के अप्लायंस डायरेक्ट सोलर पैनल से नहीं चलते। सोलर पैनल बैटरी को इन्वर्टर की मदद से चार्ज करते हैं, उसके बाद बैटरी की हेल्प से हम अप्लायंस को चलाते हैं। आपको जितना ज़्यादा लोड एक समय में चलाना होता है उतना ही ज़्यादा कैपेसिटी का इन्वर्टर आपको लेना होगा और जितने लंबे समय तक आप अपने लोड को चलाना चाहते हैं उतनी ही कैपेसिटी की बैटरी की ज़रूरत पड़ेगी और इसी हिसाब से सोलर पैनल को भी लेना पड़ता है। अब बात करते हैं कि एक किलोवाट सोलर सिस्टम से हमें डेली कितनी यूनिट बिजली मिल जाएगी। तो दोस्तों, बिजली बनाने का जो काम है वो सोलर पैनल का है। एक नॉर्मल लोकेशन यानी राजस्थान जैसे इलाके की बात करें तो ऐसे इलाके जहां नॉर्मल धूप मिल जाती है वहां एक किलोवाट सोलर सिस्टम से चार से पाँच यूनिट बिजली मिल जाती है डेली। लेकिन अगर आप उत्तरी भारत के इलाके यानी कि जम्मू, लद्दाख, हिमाचल इस तरह के इलाके से हैं तो एक किलोवाट सोलर सिस्टम से दो से तीन यूनिट ही बिजली मिल पाएगी। इसके अलावा बारिश के मौसम में नॉर्मल लोकेशन में भी बिजली थोड़ी कम मिलती है, दो से तीन यूनिट। अब बात करते हैं कि अगर हमें रोज़ाना चार से पाँच यूनिट बिजली मिल रही है तो उसे हम कैसे काम में ले सकते हैं। तो दोस्तों, दिन के समय में सोलर पैनल से बैटरी चार्ज होती रहती है। एक किलोवाट सोलर सिस्टम में 150 एएच की दो बैटरी लगी रहती है। दोनों ही बैटरियों से हमें लगभग 3600 वॉट का आउटपुट मिल जाता है। जो बैटरी है वो दिन के समय सोलर पैनल से कंटिन्यूअस चार्ज होती रहती है और बैटरी से हमारे घर का लोड है वो कंटिन्यू रहता है। तो दिन के समय हम दो यूनिट खर्च कर सकते हैं और तीन यूनिट रात के समय हम काम में ले सकते हैं, अगर बैटरी फुल चार्ज है तब। आप समझते हैं कि एक किलोवाट सोलर सिस्टम से क्या-क्या चला सकते हैं और इन्हें कितनी देर तक चला सकते हैं। तो यहाँ पर हमें मेन चीज़ का ध्यान रखना है कि हमारा जो इन्वर्टर होता है वो कभी भी अपने फुल कैपेसिटी पर वर्क नहीं करता। उस पर हम सत्तर परसेंट कैपेसिटी तक ही लोड दे सकते हैं। अगर आपका लोड ज़्यादा है तो आपको ज़्यादा कैपेसिटी वाला इन्वर्टर लेना पड़ेगा। एक बेसिक कैलकुलेशन मैंने बनाई है कि एक किलोवाट सोलर सिस्टम पर आप क्या-क्या चला सकते हैं। दोस्तों, अगर आप पाँच बल्ब जलाते हैं जो कि हर एक दस वाट का होता है, अगर ये छः घंटे तक आप लगातार चलाते हो तो ये लगभग तीन सौ वाट बिजली खाएगा। वहीं पे रेफ्रिजरेटर चौबीसों घंटा चलता रहता है तो ये एक दिन का हज़ार वाट तक बिजली का खपत करता है।
अगर दो फ़ैन चलाते हैं और हर एक फ़ैन सत्तर वॉट का है और अगर ये दस घंटे तक चलता है तो चौदह सौ वॉट तक ये पावर कंज्यूम करेगा। वहीं अगर आप मोटर चलाते हैं एक घंटे के लिए जो कि हाफ़ एचपी का है तो 400 वॉट तक ये पावर कंज्यूम करेगा। आप वन एचपी का भी मोटर लगा सकते हैं, लेकिन आपको इन्वर्टर की कैपेसिटी बढ़ानी होगी और जब मोटर चल रहा हो तो ध्यान रखना पड़ेगा कि दूसरे हैवी अप्लायंस बंद कर दें। एक एलईडी टीवी जो कि 60 वॉट का नॉर्मली पावर कंज्यूम करता है, दो घंटे अगर चलाते हैं तो टोटल 120 वॉट पावर कंज्यूम करेगा। तो देखा जाए राउंड फिगर तो करीब करीब बत्तीस से पैंतीस वॉट ये सारे अप्लायंसेस मिलके पावर कंज्यूम करते हैं। तो ये सारे अप्लायंसेस आप एक किलो वाट के Solar System पर लगाकर चला सकते हैं। नेक्स्ट सवाल ये आता है कि हमारे घर में जितने अप्लायंसेस लगे हुए हैं उनके लिए कितने यूनिट की बिजली की एक मंथ में खपत है और हमें कितने किलो वाट के Solar System की रिक्वायरमेंट है। तो इसका सबसे आसान तरीका यह है कि आपका जो बिजली का बिल है उसमें आप देख सकते हैं कि एक महीने में आपको कितने यूनिट बिजली का खपत है। ये देखने के बाद मान लीजिए आपको ये पता चल जाएगा कि आपको एक महीने में 300 यूनिट बिजली की खपत है। तो इसका मतलब यह है कि आपको डेली 10 यूनिट बिजली की खपत है। तो इस हिसाब से दो किलोवाट सोलर सिस्टम आपके लिए बेस्ट रहेगा। अब बात करते हैं कि आपको एक किलोवाट सोलर सिस्टम के लिए कितना कैपेसिटी का इन्वर्टर लेना चाहिए। तो दोस्तों मैक्सिमम सोलर सिस्टम इंस्टॉलर 1500 प्लस वीए का सोलर इन्वर्टर काम में लेते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आपको वन एचपी का मोटर चलाना है तो थोड़ा ज़्यादा कैपेसिटी का इन्वर्टर लेना चाहिए। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा और आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि एक किलोवाट सोलर सिस्टम को इंस्टॉल करने के बाद आप अपने घर के कितने अप्लायंसेस को चला सकते हैं और यदि आप और भी ज़्यादा अप्लायंसेस चलाना चाहते हैं तो कितने किलोवाट का सोलर सिस्टम आपको इंस्टॉल करवाना चाहिए। तो दोस्तों ऐसे वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल से जुड़े रहें। तब तक के लिए अलविदा। Thank you.